MS Excel 2016 के इस अध्याय में फ़ाइल टैब के अंतर्गत आज आप सीखेंगे नई फ़ाइल या workbook लाना, फ़ाइल save करना, फ़ाइल open करना और save as ऑप्शन का उपयोग करना।
अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, अन्य लोगों के साथ इसे शेयर करें और नई वीडियोस की जानकारी के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें।
यहाँ पर हमने MS Excel open करके रखा है। सबसे पहले हम फ़ाइल टैब के अंतर्गत आने वाले ऑप्शंस को एक एक करके समझेंगे। यहाँ हम आपको बता दें कि ये जो फ़ाइल टैब आप देख रहे हैं MS Excel 2007 में ये ऑफिस बटन के नाम से होता है। MS Excel में नई फ़ाइल लाने के लिए शॉर्टकट कीज कंट्रोल और एन प्रेस करें या फिर फ़ाइल टैब में जाकर New पर क्लिक करें। आप चाहें तो यहाँ से टेम्पलेट भी चुन सकते हैं और यदि आपको यहाँ दी हुई टेम्पलेट के अलावा कोई दूसरी टेम्पलेट सर्च करनी हो, जैसे मान लीजिए आपको इनवॉइस की टेम्पलेट चाहिए, तो यहाँ ऊपर सर्च बॉक्स में टाइप करें इनवॉइस और फिर एंटर की प्रेस करें। देखिए ये इनवॉइस की टेम्पलेट्स आ गई हैं। इनमें से जो भी टेम्पलेट आपको चाहिए उस पर क्लिक करके आप उस पर काम कर सकते हैं। यहाँ पर एक बात का ध्यान रखें कि टेम्पलेट सर्च करते समय आपके सिस्टम पर नेट कनेक्टेड होना चाहिए। पिछले पेज पर जाने के लिए होम पर क्लिक करें। यहाँ हम ब्लैंक workbook पर क्लिक कर रहे हैं। फ़ाइल टैब के ऑप्शन समझने के लिए हम एक डेटा तैयार कर लेते हैं। ये हमने डेटा तैयार कर लिया है। अब इस फ़ाइल या workbook को save करने के लिए shortcut keys control S press करें या फिर फ़ाइल टैब में जाकर save पर क्लिक करें। यहाँ आपको फ़ाइल save करने के लिए लोकेशन चुनना होगी। अगर आपको फ़ाइल वन ड्राइव में save करना हो तो वन ड्राइव पर क्लिक करें, पर ध्यान रखें कि उसमें आपका अकाउंट होना चाहिए। यदि आप माय डॉक्यूमेंट या डेस्कटॉप पर फ़ाइल save करना चाहते हैं तो दिस पीसी पर क्लिक करें और इनमें से जो ऑप्शन चुनना हो वो चुनें। By default file my documents में save होती है और यदि इन लोकेशंस के अलावा किसी अन्य लोकेशन पर फाइल save करना हो तो ब्राउज में जाकर वो लोकेशन चूज करें जहां आप इसे save करना चाहते हो। यहाँ हम ई ड्राइव सिलेक्ट कर रहे हैं।
अब यहाँ पर जिस भी नाम से आपको फाइल सेव करना हो वो नाम दे दें और सेव पर क्लिक कर दें। देखिए, हमने जिस नाम से फाइल सेव की है वो नाम ऊपर टाइटल बार में नजर आ रहा है। अब हमें इस फाइल को क्लोज करना है तो शॉर्टकट कीज कंट्रोल और W प्रेस करेंगे या फिर फाइल टैब में जाकर क्लोज पर क्लिक करेंगे। अब हम पुनः कंट्रोल एन प्रेस करके एक नई फाइल ले आते हैं। इसमें कुछ टाइप कर देते हैं। अब हम इस फाइल को बिना सेव किए क्लोज करते हैं। देखिए, यहाँ पर एक डायलॉग बॉक्स आ गया है। यदि आपने किसी नई फाइल में काम किया है या किसी फाइल को open करके उसमें काम किया है और फाइल को बिना सेव करे आप उसे क्लोज करेंगे तो ये डायलॉग बॉक्स आएगा। अगर आपको इस फाइल में अभी और काम करना हो तो कैंसिल पर क्लिक कर दें और अगर आपको फाइल सेव नहीं करना है तो डोंट सेव पर क्लिक करें और अगर आप चाहते हैं कि फाइल सेव हो जाए तो सेव पर क्लिक करें। हम डोंट सेव पर क्लिक कर रहे हैं। अब हमने पहले जो फाइल सेव की थी यदि उसको open करना हो तो शॉर्टकट कीज कंट्रोल और ओ प्रेस करेंगे या फिर फाइल टैब में जाकर open ऑप्शन में यहाँ पर आपको रिसेंटली open की गई फाइल की लिस्ट मिलेगी। जो फाइल open करना हो उस पर क्लिक करें और यदि जो फाइल आपको चाहिए उसका नाम यहाँ पर आपको नहीं दिखाई दे रहा हो तो ब्राउज में जिस लोकेशन पर आपने फाइल सेव की थी वहां पर जाकर फाइल को सिलेक्ट करें और open पर क्लिक कर दें। ये देखिए, वो फाइल open हो गई है। हम इसे वापस क्लोज कर देते हैं। आपने जिस लोकेशन पर फाइल सेव की हुई है, यदि उसके अलावा किसी अन्य लोकेशन पर भी आप उस फाइल को सेव करना चाहते हैं या फिर आपने फाइल में कोई चेंजेस या करेक्शंस किए हों और आप उस एडिटेड फाइल को किसी अन्य लोकेशन पर उसी नाम से या फिर किसी और नाम से सेव करना चाहते हैं तो उसके लिए save as ऑप्शन का उपयोग कर सकते हैं। आइए देखते हैं कैसे। सबसे पहले हम उस फाइल को open कर लेते हैं और उसके लिए कंट्रोल ओ प्रेस करेंगे। ये देखिए, ये फाइल अभी ई ड्राइव में सेव्ड है। इस पर हम क्लिक करेंगे तो ये फाइल open हो जाएगी। अब हमको इसमें जो भी करेक्शंस करना है वो हम कर देते हैं। मान लीजिए हमको इसमें नेम में करेक्शन करना है। ये हमने इसमें एक नाम चेंज किया है। अब फाइल ऑप्शन में जाकर save as पर क्लिक करें और जिस भी लोकेशन पर फाइल सेव करना हो उसे चूज करें। हम माय डॉक्यूमेंट्स चूज कर रहे हैं। अब आप चाहें तो इसी नाम से फाइल सेव कर सकते हैं या फिर नाम बदलकर भी फाइल सेव कर सकते हैं।
हमने इस फाइल का नाम बदल दिया है और अब सेव पर क्लिक कर दें। अब पहले जो फाइल हमने बनाई थी वो ई ड्राइव में सेव्ड है और चेंजेस के बाद जो फाइल हमने बनाई है वो माय डॉक्यूमेंट्स में सेव्ड है। MS Excel 2016 के इस अध्याय में फाइल टैब के अंतर्गत आज आपने सीखा नई फाइल या workbook लाना, फाइल save करना, फाइल open करना और save as ऑप्शन का उपयोग करना।
अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, अन्य लोगों के साथ इसे शेयर करें और नई वीडियोस की जानकारी के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें।